छियालीस, साम्राज्य। अब भगवतपाद जो आदेश दें। साम्राज्यों के विधाता विचारशील मनुष्य नहीं होते सम्राट, वे लोह यंत्र होते हैं। वे अपनी गति पर तब तक चलते जाएँगे जब तक वे टूट कर चूर चूर नहीं हो जाते। उनकी राह में जो आएगा उसी का विध्वंस होगा। किंतु भगवान, जन्म का मूल उद्देश्य निर्माण है, विध्वंस नहीं। फिर बाधाएँ यदि ध्वस्त न हो तब? निर्माण का अतिरेक भी एक अभिशाप है सम्राट। यदि निर्माण ही के लिए ध्वंस हो? नहीं भगवान, आवश्यकता ही के लिए निर्माण होता है। तो जनपद को सैन्य बल से आक्रांत करने की क्या आवश्यकता है? निरंतर युद्ध कितनी घृणा, संदेह और वैर बिखेरते हैं, परंतु व्यवस्था भी तो स्थापित करते हैं। व्यवस्था जहाँ अधिकार पर आरूढ़ होती है, वहाँ जनपद कल्याण नहीं होता। वो व्यवस्था जनपद कल्याण के लिए होती भी नहीं, अधिकारारूढ़ कुछ व्यक्तियों ही के लिए होती है, जिनकी आवश्यकताएँ इतनी बढ़ जाती हैं कि वे जनपद का संपूर्ण प्राण, धन और श्रम अपहरण करके भी भूखी और प्यासी ही बनी रहती हैं। किंतु भगवान, शक्ति का विराट संगठन सदैव जनपद का रक्षण करता है। कहाँ? कुरुक्षेत्र में आर्यों और शंकरों की चरम शक्ति का प्रदर्शन हुआ, परंतु शक्ति संचय के द्वारा जनपद कल्याण करने में वासुदेव कृष्ण कृत्य नहीं हुए। कुरुक्षेत्र में केवल महाविनाश ही होकर रह गया। इसमें दोष कहाँ था? आपात दोष था। किस सदुद्देश्य से कुरुक्षेत्र में अठारह अक्षौहिणी सैन्य का संहार किया गया? जनपद कल्याण की किस भावना से पृथ्वी के लाखों तरुणों को बर्बर पशु की भांति उत्तेजित करके एक दूसरे के हाथ से निर्दयतापूर्वक वध करा डाला गया? पांडवों को राज्य का भाग दिलाने के लिए जनपद का इतना धन जन क्यों क्षय किया गया? सम्राट, आज आप भी वही प्रयोग कर देखिए। नई नई सेनाएँ भर्ती कीजिए, उनके द्वारा जनपदों को लुटवाइए। फिर उस लूट का कुछ स्वर्ण उन भाग्यहीन मूर्ख तरुण सैनिकों के पल्ले बाँध दीजिए जो निरर्थक नरहत्या को वीर कृत्य समझते हैं। कुछ उन पुरोहित ब्राह्मणों को दीजिए जो आपकी यशोगाथा गा गाकर ये प्रचार करें कि आपका ये सामर्थ्य और अधिकार दैवी है और यज्ञ के देवता आप पर प्रसन्न है। बस शेष संपदा आप जैसे चाहें भोगिए, लक्षावधि निरीह जनपद उसे सहन कर जाएगा। भगवान बादरायण कुछ देर दूर क्षितिज में टिमटिमाते तारे को देखते रहे, फिर उन्होंने कहा, सम्राट, आर्यों ने अपने पाप का फल पा लिया। उन्होंने जीवन में भूलों पर भूलें की। भारत की उर्वरा भूमि में आकर भी उन्होंने अपना विनाश किया। हिमालय के उस ओर से आने वाली कुरु पांचालों की शाखाओं से यदि उत्तर कुरु के भरतों का संघर्ष न होकर दोनों की संयुक्त जाति बनती तो कैसा होता?
परंतु उत्तर कुरु के देवगण अपनी विजय के गर्व में मत रहे, वहीं खप गए। आर्यावर्त में उनका प्रसार ही न हो पाया। इधर ये पौरव दक्षिण में द्रविड़ों को आक्रांत कर उनसे मिल गए। आर्यों की ये पहली भूल थी। इसके बाद उन्होंने राजन्यों की, पुरोहितों की, फिर विषों की न्यारी न्यारी शाखाएँ चलाईं। अनुलोम प्रतिलोम विवाह प्रचलित किए। ब्राह्मणों ने दक्षिणा में और क्षत्रियों ने विजयों में सुंदरी दासियों के रेवड़ भर लिए। परिणाम वही हुआ जो होना था। अनगिनत वर्ण संकर संतानें उत्पन्न होने लगी। पहले उन्होंने उन्हें पिता के कुलगोत्र में ही रखा और दाय भाग भी नहीं दिया, परंतु बाद में उन्हें इन आर्यों ने अपने कुलगोत्र से च्युत कर दिया। दाय भाग तब भी नहीं दिया। पहले प्रतिलोम संतान ही संकर थी, अब अनुलोम प्रतिलोम प्रत्येक संतान संकर बना दी गई और उन्हें अपना उपजीवी बनाकर उनकी पृथक जातियाँ बना दी गईं। ये आर्यों की दूसरी भूल थी। सभी संकर मेधावी, परिश्रमी, सहिष्णु एवं उद्योगी थे, जैसा कि होता ही है। आर्य अधिकार मद पी, मद्यप, आलसी, घमंडी और अकर्मण्य होते गए। अब वे या तो थोथे यज्ञाडंबरों की हास्यास्पद विडंबना में फंसे हैं या कोरे कल्पित ब्रह्मवाद में। इसी से सम्राट आज आर्यों में प्रसेनजित जैसे सड़े गले राजा रह गए। आज संपूर्ण भरतखंड में आर्य केवल प्रजावर्गीय रह गए हैं। राजसत्ता उन कर्मठ संकरों के हाथ में आती जा रही है। एक दिन भाग्यहीन प्रसेनजित अति दयनीय दशा में प्राणों के भार को त्यागेगा। किंतु भगवान, मेरा स्वप्न क्या सत्य होगा? जम्बूद्वीप पर अखंड साम्राज्य स्थापन का? इसके लिए तो पूर्व में आपका उद्योग चल ही रहा है। उधर पश्चिम में पार्श्व सम्राट भी इसी आयोजन में है। परंतु भगवान, आर्य कभी उसे न अपनाएँगे। क्यों नहीं? बहुत बार उसने इंद्रपद ग्रहण किया है। सभी आर्यों ने तो उसका पूजन किया। किंतु वासुदेव कृष्ण ने जो उसका प्रबल विरोध किया था, वो क्या भगवान को विदित नहीं? क्यों नहीं? भगवान, मैं शिशु नागवंशी बिंबसार, वासुदेव कृष्ण का अनुवंशी हूँ, आर्य नहीं, मैं पार्श्व सम्राट का विरोध करूँगा। सम्राट की इस वासना को मैं जानता हूँ। तो भगवतपाद का अब मुझे क्या आदेश है? सम्राट तुरंत राजगृह जाए। किस लिए भगवान? राजगृह में कुछ घटनाएँ होने वाली हैं। अच्छी या बुरी, ये सम्राट को समय पर मालूम होगा, परंतु उन्हें दोनों ही प्रकार की घटनाओं को देखने की आशा रखनी चाहिए। यही भगवतपाद का मुझे आदेश है। राजगृह में शीघ्र ही श्रमण गौतम पहुँचेंगे, वे सम्राट को समुचित आदेश देंगे। भगवान बादरायण फिर नहीं बोले। एक बारगी ही वे समाधिस्थ हो गए। इसी समय मधु ने कहा, सम्राट के सैनिक आ पहुँचे हैं। वे सम्राट को अपना अभिवादन निवेदन कर रहे हैं। सम्राट ने भगवान बादरायण के चरणों में साष्टांग प्रणाम किया और चल दिए।
सैतालीस, दास नहीं, अभिभावक। पूरा दिन चारों अश्वारोहियों ने घोड़े की पीठ पर व्यतीत किया। वे नगर, जनपद, वीथी सबको बचाते हुए गहन वन में चलते ही गए। मार्ग में दो एक हिंसक जंतु मिले। शंभ ने उनका आखेट किया, परंतु सोम अत्यंत खिन्न मुद्रा से सबके आगे आगे जा रहे थे। उनमें बातचीत का भी दम नहीं था। उनके पीछे कुंडनी राजकुमारी को दाहिने करके चली जा रही थी। राजकुमारी अत्यंत मिलान, थकित और शोकाकुला थी। परंतु जब जब उनसे विश्राम के लिए कहा गया, उन्होंने कहा, नहीं, चले ही चलो, मैं और चल सकती हूँ। शंभ सबके पीछे चारों ओर देखता सावधानी से चल रहा था। एकाध बात कुंडनी कर लेती थी, फिर सन्नाटा हो जाता था। कभी कभी वायु लंबे वृक्षों और पर्वत कंदराओं से टकराकर डरावने शब्द करती थी। कुमारी का चेहरा पत्थर की भांति भावहीन और सफ़ेद हो गया था और उनके नेत्रों की ज्योति जैसे बुझ चुकी थी। सोम ने अति विनय से एक दो बार कुमारी से विश्राम कर लेने और थोड़ा बहुत आहार करने को कहा था, परंतु कुमारी बहुत भीत थी। उन्होंने हर बार भीत दृष्टि से कुंडनी की ओर ताककर कहा, नहीं हला, अभी चले चलो। धूमकेतु थका नहीं है, मैं भी थकी नहीं हूँ। सोम कुमारी की व्यग्रता तथा वैकल्य को समझते थे, इसी से वो चुप हो रहे। वे चलते ही गए। मध्यान्ह की प्रखर धूप धीमी पड़ गई। अश्वारोही और अश्व एकदम थक गए। सोम ने एक ऊँचे स्थान पर चढ़कर चारों ओर दृष्टि फेंकी। कुछ दूर उन्हें बस्ती के चिन्ह प्रतीत हुए। उन्होंने तनिक रुककर शंभ से कहा, शंभ, आखेट का ध्यान रख। और फिर कुंडनी के निकट जाकर कहा, वहाँ बस्ती मालूम होती है, आज रात वहीं व्यतीत करनी होगी। और उसने बिना उत्तर की प्रतीक्षा किए उधर ही प्रस्थान कर दिया। सूर्यास्त होने तक ये लोग नगर उपकूल में पहुँच गए। नगर में न जाकर उन्होंने नगर के प्रांत भाग में अवस्थित एक चैत्य में विश्राम करना ठीक समझा। चैत्य बहुत पुराना और भग्न था। उसके एक कक्ष की दीवार बिल्कुल टूट गई थी, फिर भी वहाँ विश्राम किया जा सकता था। निकट ही एक पुष्करणी थी। अश्वों ने जल पिया और अश्वारोहियों ने भी। राजकुमारी के विश्राम की संपूर्ण व्यवस्था कर सोम ने चिंतित भाव से कुंडनी की ओर देखा। शम ने एक सांभर मारा था। उसकी ओर निराशा से ताक कर सोम ने कहा, कुंडनी, ये क्या राजनंदिनी के आहार के लिए यथेष्ट होगा? परंतु क्या किया जाए? नगर में जाने से कदाचित थोड़ा दूध मिल सके, परंतु आज आखेट पर ही रहे। शंभ अपनी सफलता पर बहुत प्रसन्न था। सांभर बहुत भारी था। उसने जल्दी जल्दी राजकुमारी और कुंडनी के विश्राम की व्यवस्था की और हरणी का मांस भूनने लगा। सोम ने कहा, तनिक इधर उधर मैं देख लूँ, यदि थोड़ा दूध मिल जाए। उन्होंने अपना बर्छा उठाया और चल दिए। निवृत्त होकर कुंडनी ने कुमारी के मनोरंजन की बहुत चेष्टा की। वो उनके निकट आकर बातें करने लगी। कुंडनी ने कहा, राजकुमारी प्रसन्न हो, भाग्य दोष से समय को समय जीवन में आता ही है। इतना खिन्न ना हो राजकुमारी।
खिन्न नहीं हूँ हला, लज्जित हूँ तुम्हारे और तुम्हारे सौम्यदास के उपकार के लिए। कब कैसे बदला चुका सकूँगी? राजकुमारी, हम सब तो आपके सेवक हैं। आपको कभी सुखी देखकर हमें कितना आनंद होगा। कुंडनी ने आर्द्र होकर कहा, किंतु सखी, क्या सचमुच वो वीर तुम्हारा दास है? राजकुमारी ने नीची दृष्टि से सोम की ओर देखकर कहा, मेरा ही नहीं, आपका भी राजनंदिनी। नहीं नहीं, उसका तेज, शौर्य, सत्साहस श्लाघ है। वो तो किसी भी राजकुल का भूषण होने योग्य है। फिर उसका विनय और कार्य तत्परता कैसी है? इसकी उसे शिक्षा मिली है हला। क्या नाम कहा? सोम? हाँ, सोम। और उस दास के दास का नाम शंभ? जी हाँ, दास के दास का शंभ। कुंडनी हंस दी। राजकुमारी होठों ही में मुस्कुराई। उन्होंने कोमल भाव से कहा, सखी, इस विपन्न अवस्था में ऐसे अकपट सहायक मित्रों से दासवत व्यवहार करना ठीक नहीं है। वे हमारे आत्मीय ही हैं। किंतु राजनंदिनी, दास दास है, सेवा उनका धर्म है, उनके प्रति उपकृत होना उन्हें सिर चढ़ाना है। ऐसा नहीं हला, अंततः मनुष्य सब मनुष्य ही है, और वो तो एक श्रेष्ठ पुरुष है, मैं उन्हें दास नहीं समझ सकती। तो आप राजकुमार समझिए राजनंदिनी, ये आपकी हृदय की विशालता है। नहीं, वे राजकुमार से भी मान्य पुरुष हैं हला। राजकुमारी का मुँह लज्जा से लाल हो गया और आँख से आँसू झरने लगे। इसी समय सोम कुछ आहार द्रव्य और थोड़ा दूध ले आए। शंभ ने भी हरिण को भून भान लिया। राजकुमारी क्षण भर को अपनी विपन्न अवस्था भूलकर फुर्ती से आहार को स्वयं परोसने लगी। उन्होंने पलाश पत्र पर आहार संजोकर अपनी बड़ी बड़ी पलकें सोम की ओर उठाई और कहा, भद्र, भोजन करो। सोम ने विनयावनत होकर कहा, नहीं राजनंदिनी, पहले आप और कुंडनी आहार कर लें, पीछे हम लोग खाएँगे। नहीं नहीं, ऐसा नहीं। दास का निवेदन है। दास नहीं, भद्र, अभिभावक कहो। राजनंदिनी का गला भर आया। उन्होंने फिर उन्हीं भारी भारी पलकों को उठाकर सोम की ओर गीली आँखों से ताका। उस मूक अनुरोध से वशीभूत होकर सोम ने और आग्रह नहीं किया। उन्होंने कहा तो फिर राजनंदिनी की जैसी आज्ञा हो, हम लोग साथ ही बैठकर भोजन करें। राजकुमारी ने भी जल्दी जल्दी कुंडनी और अपने लिए आहार परोसा, शंभ को भी दिया, पर शंभ किसी तरह साथ खाने को राजी न हुआ। वे तीनों भोजन करने लगे। अड़तालीस, सोम की भावधारा। बाहर आकर सोम थकित भाव से एक सूने चैत्य के किनारे एक वट वृक्ष के सहारे आ बैठे। अपना विशाल खड्ग उन्होंने लापरवाही से एक ओर फेंक दिया। वो शून्य दृष्टि से आकाश को ताकते रहे। उस गलती हुई रात में उस एकांत भीषण स्थान में बैठे हुए सोम बहुत सी बातें विचारते रहे। ओस से भीगे हुए गुलाब के पुष्प की भांति कुमारी का शोकपूर्ण मुख उनकी दृष्टि से घूम रहा था।
एक प्रबल राज्य के राजा की राजनंदिनी किस भांति उसी के उद्योग और यत्न के कारण इस अवस्था को पहुँची। यही सब सोच सोचकर उनका नवीन, भावुक, तरुण और वीर हृदय आहत हो रहा था। रह रहकर उन्हें आचार्य काश्यप की बातें याद आ रही थीं। राजतंत्र की इस कुत्सा पर भी उन्हें अभी कुछ सोचने का अवसर ही न आया था। असुरपुरी में तथा चंपा में वो कुंडनी का अद्भुत कौशल, साहस और सामर्थ्य देख चुके थे। वो जान गए थे कि आचार्य की बात झूठी नहीं। इस अकेली कुंडनी ही में एक भारी सेना की सामर्थ्य निहित है। राज्यों की लिप्सा में किस प्रकार निरीह, निर्दोष हृदय कुसुम इस प्रकार दलित होते हैं, ये सोच सोचकर सोम का हृदय मर्माहत हो रहा था। परंतु बात केवल भूत दया तक ही सीमित न थी। सोम का तारुण्य भी कुमारी को देखकर जागृत हुआ था। कुंडनी के उत्तप्त साहचर्य से यत्किंचित उनका सुप्त यौवन जागृत हुआ था, परंतु उसे विषकन्या जान तथा भगनी भावना से वो वहीं ठिठक गया था। अब इस अमल धवल कुसुम कोमल सुकुमारी कुमारी के चंपक पुष्प के समान नवल देह और लज्जा, संकोच, दुख और शोक से परिपूर्ण मूर्ति पर उनका संपूर्ण तारुण्य जैसे चल विचल हो गया। उन्होंने प्रण किया, मेरे ही कारण कुमारी की ये दुर्दशा हुई है, मैं ही इसका प्रतिरोध करूँगा। बहुत देर तक सोम यही सोचते रहे। उन्हें ये भी ध्यान न रहा कि कोई उनके निकट है, पर कुंडनी छाया की भांति उनके साथ थी। बहुत देर बाद कुंडनी ने कहा, क्या सोच रहे हो सोम? सोम ने अचकचाकर कुंडनी की ओर देखा, फिर शांत संयत स्वर में कहा, कुंडनी, कुछ हमारे ऊपर भी चंपा की कुमारी की विपन्न अवस्था का दायित्व है। मूर्खता की बातें हैं, हम मगध राजतंत्र के यंत्र हैं, हमें भावुक नहीं होना चाहिए। कुछ देर सोम चुपचाप आकाश को ताकते रहे, फिर वो एक लंबी सांस लेकर बोले, तुम कदाचित ठीक कहती हो कुंडनी, परंतु मेरा तो अभी से सारा पुरुषार्थ गल गया और अब संभवतः राजनीति में भाग लेने की मुझमें शक्ति ही नहीं रह गई। ये तुम क्या कहते हो सोम? आर्य अमात्य को तुमसे बड़ी बड़ी आशाएँ हैं। अभी हम जिस गुरुतर कार्य में नियुक्त हैं, हमें उधर ध्यान देना चाहिए। अब तुम राजगृह लौट जाओ कुंडनी, अब मेरे तुम्हारे मार्ग दो हैं, परंतु उद्देश्य एक ही है। संभवतः वे भी दो हैं, तुम राज सेवा करो और तुम, मैं राजकुमारी की सेवा करूँगा। कुंडनी हंस दी। उसने निकट स्नेह से सोम के सिर पर हाथ रखा और स्निग्ध स्वर में कहा, सोम, तुम्हें मालूम है कुंडनी तुम्हारी भगनी है? जानता हूँ। सो तुम्हारा एकांत हित कुंडनी को छोड़ और दूसरा कौन करेगा? तो तुम मेरा हित करो। क्या करूँ कहो? राजसेवा त्याग दो। कुंडनी ने हंसकर कहा, और तुम्हारे साथ रहकर राजकुमारी की सेवा करूँ?
इसमें हंसने की क्या बात है कुंडनी? क्या ये सेवा नहीं है? है? फिर उनकी सेवा कर दी गई। अर्थात उन्हें रानी से राह की भिखारणी और अनाथ बना दिया गया? सोम ने उत्तेजित होकर कहा यह कार्य तो हमारा नहीं था, राजकार्य था प्रिय। हमने तो विपन्न अवस्था में उनका मित्र के समान साथ दिया है। तो कुंडनी, अब उनका क्या होगा, सोचो तो। कुछ हो ही जाएगा, जल्दी क्या है? अभी तो हम श्रावस्ती जा ही रहे हैं। नहीं, मैं राजकुमारी को वहाँ नहीं ले जाऊँगा। उन्हें कहाँ ले जाओगे? पृथ्वी के उस छोर पर, जहाँ हम दोनों अकेले रहें। कुंडनी को कहाँ छोड़ोगे? कुंडनी हंस दी। उसने फिर सोम के सिर पर हाथ फेरते हुए कहा यह ठीक नहीं है प्रिय। तब विचार करो, राजकुमारी क्या सहमत होंगी? मैं कह दूँगा कि मैं दास नहीं हूँ और मागध हूँ, उसका पितृहंता और राज्य विध्वंसक शत्रु। किंतु किंतु सोम उत्तेजित होकर पागल की भांति चीख उठे। उन्होंने कहा, मैं उन्हें चंपा की गद्दी पर बैठाऊँगा, मैं मगध से विद्रोह करूँगा। ये तो बहुत अच्छी योजना है सोम, फिर तुम अनायास ही चंपाधिपति बन जाओगे, किंतु राजकुमारी क्या तुम्हें क्षमा कर देंगे? इतना करने पर भी नहीं। ओह, तुम उनका मूल्य उन्हीं को चुकाओगे और फिर उन्हें अपनी दासी बनाकर रखोगे। दासी बनाकर क्यों? और किस भांति? तुम राजकुमारी की विचार भावना की परवाह बिना किए अपनी ही योजना पर चलते जाओगे और समझोगे कि राजकुमारी तुम्हारी अनुगत हो गई, तो कुंडनी में राजकुमारी के लिए प्राण दूँगा। सो दे देना, बहुत अवसर आएँगे। अभी तुम चुपचाप श्रावस्ती चलो। राजकुमारी को निरापद स्थान पर सुरक्षित पहुंचाना सबसे प्रथम आवश्यक है। हम लोग छद्मवेशी हैं, पराय राज्य में राजसेवा के गुरुतर दायित्व से दबे हुए। राजकुमारी को अपने साथ रखने की बात सोच ही नहीं सकते। फिर तुम एक तो अज्ञात कुलशील, दूसरे मागध, तीसरे असहाय हो। ऐसी अवस्था में तुम राजकुमारी को कैसे ले जा सकते हो और कहाँ? हाँ, यदि उनकी विपन्नावस्था से लाभ उठाकर उन पर बलात्कार करना हो तो वो असहाय अनाथनी कर भी कह सकती है। परंतु सोम, ये तुम्हारे लिए शोभनीय नहीं होगा। सोम ने कुंडनी के चरण छुए। उनके दो गर्म आँसू कुंडनी के पैरों पर टपक पड़े। सोम ने कहा, कुंडनी, स्वार्थवश में अधम विचारों के वशीभूत हो गया था। तुम ठीक कहती हो, उन्हें निरापद स्थान पर पहुंचाना ही हमारा प्रथम धर्म है। तो अब तुम सोचो, बहुत रात हो गई, हमें एक पहर रात रहते ही ये स्थान त्यागना होगा। मैं शंभु को जगाती हूँ, वो प्रहरी का कार्य करेगा। सोम ने और हठ नहीं किया, वो वहीं वृक्ष की जड़ में लंबे हो गए। कुंडनी ने स्नेहपूर्वक उत्तरीय से उनके अंग को ढक दिया और फिर एक स्निग्ध दृष्टि उन पर फेंक कर मठ में चली गई।
उनचास, मार्ग बाधा। तीन दिन तक ये यात्री अपनी राह निरंतर चलते रहे। वे अब रात्रि भर चलते और दिन निकलने पर जब धूप तेज होती तो किसी वन या पर्वत कंदरा में आश्रय लेते, आखेट भून कर खा लेते। श्रावस्ती अब भी काफी दूर थी। चौथे दिन प्रहर रात्रि गए, जब उन्होंने यात्रा प्रारंभ की, तब आकाश में एकाध धौले बादल की दौड़ धूप हो रही थी। षष्ठी का क्षीण चंद्र उदय हुआ था। राह पथरीली और ऊबड़ खाबड़ थी, इसलिए चारों यात्री धीरे धीरे जा रहे थे। इसी समय अकस्मात सामने दाहिने पार्श्व पर कुछ अश्वारोहियों की परछाई दृष्टिगोचर हुई। सोम ने कहा, सावधान हो जाओ कुंडनी, नहीं कहा जा सकता कि ये मित्र हैं या शत्रु, दस्यु भी हो सकते हैं। उन्होंने खड्ग कोश से निकाल लिया। कुंडनी और शम्भ ने धनुष पर बाण सीधे कर लिए। इसी समय एक बाण सनसनाता हुआ सोम के कान के पास से निकल गया। तत्काल कुंडनी ने बाण संधान किया। उसे संकेत से रोककर सोम फुर्ती से वाम पार्श्व में घूम गए। वहाँ एक चट्टान की आड़ में उन्होंने आश्रय लिया। कुंडनी और राजकुमारी को वहाँ छिपाकर तथा शंभ को उनकी रक्षा का भार देकर अश्व को चट्टान के ऊपर ले गए। उन्होंने देखा शत्रु पचास से भी ऊपर है और उन्होंने देख लिया है और वे उस चट्टान को घेरने का उपक्रम कर रहे हैं। सामने एक घाटी और उसके उस पार प्रशस्त मार्ग है। घाटी बहुत तंग और लंबी है। ये सब देखकर वे तुरंत ही कुंडनी के निकट आ गए। उन्होंने कहा, शत्रु पचास से भी अधिक है और संभवतः उन्होंने हमें आते देख लिया है। क्या करना होगा? कुंडनी ने स्थिर स्वर से कहा। सोम ने व्यग्र भाव से कहा, कुंडनी, चाहे जिस भी मूल्य पर हमें राजकुमारी की रक्षा करनी होगी। हम चार हैं और शत्रु बहुत अधिक। यदि किसी तरह हम घाटी के उस पार पहुँच जाएँ तो फिर कुछ आशा हो सकती है। राजकुमारी को साहस करना होगा। पहले तुम, पीछे राजकुमारी, उसके बाद शंभ और फिर मैं घाटी को पार करेंगे। हम तीनों में जो भी जीवित बचे, वो राजकुमारी को श्रावस्ती पहुँचा दे। मैं शत्रु का ध्यान आकर्षित करता रहूँगा। तुम तीर की भांति पार जाकर चट्टान की आड़ में हो जाना। मैं उधर जाकर शत्रु पर तीर फेंकता हूँ। तीर की ओर शत्रु का ध्यान जाते ही तुम घूमकर घाटी पार हो जाना। मेरे दूसरे तीर पर राजकुमारी और तीसरे पर शंभ। इतना कह सोम धनुष पर बाण चढ़ा, चट्टान की दूसरी ओर गए और वहाँ से कान तक खींचकर बाण फेंका। बाण एक योद्धा की पसली में घुस गया। वो चीत्कार करके पृथ्वी पर गिर पड़ा। कुंडनी ने एक मर्म भेदनी दृष्टि राजकुमारी पर डाली। अश्व पर आसन जमाया और एक एड़ मारी। सैंधव अश्व तीर की भांति छलांग लगाकर घाटी के पार हो गया। उस पार जाकर कुंडनी ने संकेत किया और चट्टान की आड़ में हो गई। सोम ने संतोष की सांस ली और कुमारी के निकट आकर अवरुद्ध कंठ से कहा, अब आप राजनंदिनी साहस कीजिए। आपका धूम्रकेतु असाधारण अश्व है। ज्यों ही मैं तीर फेंकूं, आप अश्व को छोड़ दीजिए। उसने धूम्रकेतु की पीठ थपथपाई। राजनंदिनी ने दांतों से होठ काटे और उत्तरीय भली भांति सिर पर लपेटा। सोम ने बाण छोड़ा और राजकुमारी ने अश्व की वल्गु का एक झटका दिया। अश्व हवा में तैरता हुआ पार हो गया। सोम का मुख आनंद से खिल गया। अब उन्होंने शंभ की ओर मुड़कर कहा, शंभ, यदि मैं असफल होऊं तो तू प्राण रहते राजकुमारी की रक्षा करना। शंभ ने स्वामी के चरण छुए। सोम ने फिर बाण फेंका। शंभ ने अश्व को संकेत किया। अश्व हवा में उछला और पार हो गया। अब सोम की बारी थी, परंतु अब शत्रु निकट आकर फैल गए थे। सोम ने अश्व को थपथपाया और एड़ लगाई। अश्व उछला और इसी समय एक बाण आकर सोम की गर्दन में घुस गया और सोम वायु से टूटे वृक्ष की भांति घाटी में गिर गया। शंभ चीत्कार करके दौड़ पड़ा। राजकुमारी हाय कर उठी। कुंडनी का मुँह फक हो गया। राजकुमारी घाटी की ओर लपकी, परंतु कुंडनी ने हाथ पकड़कर उन्हें रोककर कहा, क्षण भर ठहरो हला, शंभ उनकी सहायता पर है। उधर से बाणों का मेह बरस रहा था। उनमें से अनेक शंभ के शरीर में घुस गए। उसके शरीर से रक्त की धार बह चली, पर उसने इसकी कोई चिंता नहीं की। वो मूर्छित सोम को कंधे पर लाद कर इस पार ले आया। और अश्व शंभ? कुंडनी ने उद्वेग से कहा, दोनों अश्व मर गए। शंभ ने हाफते हाफते कहा, बाण वहाँ तक आ रहे थे और शत्रु घाटी पार करने की चेष्टा कर रहे थे। कुंडनी ने कहा, शंभ, इन्हें राजकुमारी के घोड़े पर रखो और तुम मेरे साथ साथ आओ। एक क्षण का विलंब भी घातक होगा। इसी समय सोम की मूर्छा भंग हुई। उसने राजकुमारी को सामने देखकर सूखे कंठ से कहा, कुंडनी, तुम राजकुमारी को लेकर भागो। हम लोग, मैं और शंभ, तब तक शत्रु को रोकेंगे। राजकुमारी ने आँखों में आँसू भरकर कहा, नहीं, आप मेरे अश्व पर आइए। व्यर्थ है, हम सब मारे जाएँगे। इसी बीच शंभ ने तीर मारकर दो शत्रुओं को धराशायी कर दिया। सोम ने साहस करके तीर खींचकर कंठ से निकाल दिया। खून की धार बह चली। राजकुमारी ने लपक कर अपना उत्तरीय सोम के कंठ से बाँध दिया और कहा, उठो भद्र, मेरे अश्व पर। नहीं राजकुमारी, तुम भागो, एक एक क्षण बहुमूल्य है। मैं आपको छोड़कर नहीं जाऊँगी। और वो सोम के वक्ष पर गिर गई। सोम के घाव से अब भी रक्त निकल रहा था। एक शत्रु घाटी के इस पार आ गया था। उसे शंभ ने बाण से मारकर कहा, बहुत शत्रु इस पार आ रहे हैं। सोम ने कांपते हाथों से राजकुमारी को अलग करके कहा, ईश्वर के लिए राजकुमारी प्राण और प्रतिष्ठा लेकर भागो तो हम लोग साथ ही मरे। नहीं राजनंदिनी, इस अधम का मोह न करो, प्राण लेकर भागो। किंतु मैं तुम्हें, ओह कुमारी, कुछ मत कहो, जीवन रहा तो फिर मिलेंगे, पर मैं जीते जी तुम्हें नहीं छोड़ सकती। वो सोम के शरीर से लिपट गई। सोम ने सूखे कंठ से कहा, तुम्हें भ्रम हुआ है कुमारी, मैं मागध हूँ, तुम्हारा शत्रु।
मार्ग में पड़े हुए सर्प को अकस्मात देखकर जैसे मनुष्य चीतकार कर उठता है, उसी भांति चीतकार करके कुमारी सोम को छोड़कर दो कदम पीछे हट गई और भीत नेत्रों से सोम की ओर देखने लगी। सोम ने कुंडनी को संकेत किया और एक चट्टान का ढासना लेकर धनुष संभाला। कुमारी की ओर से उसने मुँह फेर लिया और धनुष पर तीर चढ़ाते हुए कहा, शंभ, तुम दाहिने में बाएँ। परंतु सोम बाण लक्ष्य पर न छोड़ सके। धनुष से बाण छूटकर निकट ही गिरा। उधर सोम एक बारगी ही बहुत सा रक्त निकल जाने से मूर्छित हो गए। उनकी आँखें पथरा गईं और गर्दन नीचे को लुढ़क गई। शंभ ने एक बार स्वामी को और फिर शत्रु को भीत दृष्टि से देखा। सामने कुंडनी एक प्रकार से राजकुमारी को घसीटती हुई अश्व पर सवार करा, अपने और कुमारी के अश्व को संभालती चट्टान के मोड़ पर पहुँच चुकी थी। राजकुमारी अश्व पर मृतक की भांति झुक गई थी। शत्रु घाटी के इस पार आ चुके थे। कुंडनी ने एक बार शंभ की ओर देखा। शंभ ने उसे द्रुत वेग से भागने का संकेत करके सोम को कंधे पर उठा लिया और वो तेज़ी से पर्वत कंदरा की ओर दौड़ गया। एक सुरक्षित गुफा में सोम को लिटा, आप धनुष बाण लेकर गुफा के द्वार पर बैठ गया। परंतु इतनी तत्परता, साहस एवं शौर्य भी कुछ काम न आ सका। शत्रुओं ने शीघ्र ही राजकुमारी और कुंडनी को चारों ओर से घेर लिया। भागने का प्रयास व्यर्थ समझकर कुंडनी अब मूर्छिता कुमारी की शुश्रूषा करने लगी। दस्युओं में से एक ने आगे बढ़कर दोनों के अश्व थाम लिए। चंद्रमा के क्षीण प्रकाश में अश्वारोहियों को देखकर प्रसन्न मुद्रा से उसने कहा, वाह, दोनों ही स्त्रियाँ हैं। दूसरे ने निकट आकर कहा, और परम सुंदरियाँ भी। मालिक को अभी अभी सूचना देनी होगी। उसने राजकुमारी को देखकर कहा, मालिक ऐसी ही एक दासी की खोज में थे। एक पुरुष ने चकमक झाड़कर प्रकाश किया और कुंडनी से पूछा, कौन हो तुम? राही हैं, देखते नहीं। देख रहे हैं, तुम्हारे वे साथी कहाँ हैं, जिन्होंने हमारे इतने आदमी मार डाले हैं? उन्हें तुम ही खोज लो। अच्छी बात है, ये भी संभव है, वे लोग उसी घाटी में मरखप गए हो, किंतु तुम लोग जा कहाँ रही हो? हम श्रावस्ती जा रहे हैं। वो तो अभी साठ योजन है, इससे तुम्हारा क्या प्रयोजन है? हमें अपने मार्ग जाने दो। हमारा सार्थवाह भी श्रावस्ती जा रहा है, हमारे साथ ही चलो तुम। क्या बल से? नहीं, विनय से। वो पुरुष हंसकर पीछे हट गया। उसके साथ ही दोनों के अश्वों को घेर कर चलने लगे। कुंडनी ने विरोध नहीं किया। कुछ दूर चलने पर उसने देखा, वन के एक प्रांत भाग में कोई पचास साठ पुरुष आग के चारों ओर बैठे हैं। एक और कुछ स्त्रियाँ भी एक बड़े शिलाखंड की आड़ में बैठी हैं, कुछ सो रही हैं। इनके वहाँ पहुँचने पर कई मनुष्य इनके निकट आ गए। एक पुरुष ने मशाल ऊँची करके कहा, वाह, बहुत बढ़िया माल है, स्वामी को अभी सूचना दो। इसी समय एक अधेड़ अवस्था का खूब मोटा आदमी आगे आया। इसकी लंबी दाढ़ी और मोटी गर्दन थी। वो एक कीमती शाल लापरवाही से कमर में लपेटे हुआ था। उसने हर्षित नेत्रों से दोनों स्त्रियों को देखा और हाथ मलकर सिर हिलाया।
तो तुम दास विक्रेता हो? कुंडनी ने घृणा से होंठ सिकोड़कर कहा, तुम ठीक समझ गई हो, परंतु चिंता न करो, मैं श्रावस्ती जा रहा हूँ। तुम्हें और तुम्हारी सखी को महाराज को भेंट करूँगा। वहाँ तुम्हारी ये सखी पट्ट राजमहिषी का पद ग्रहण करेंगी और तुम भी। संभवतः तुम अति दूर से आ रही हो और तुम्हारी साथिन रुग्ण है। अभी विश्राम करो, प्रभात में परिचय प्राप्त करूँगा। उसने दास को संकेत किया और उनके अश्वत्थाम उधर ले गया, जिधर अन्य स्त्रियाँ बैठी थी। पहले उसने राजकुमारी को सहारा देकर उतारा, फिर वो कुंडनी के निकट आया। वो असावधान था। कुंडनी ने विद्युत वेग से उस पर हठात कटार का वार किया और द्रुत वेग से अश्व को छोड़ दिया। दास ने चिल्लाकर कहा, पकड़ो पकड़ो, दासी भागी जाती है। अनेक पुरुष अस्त्र शस्त्र लेकर उसके पीछे दौड़े, पर कुंडनी उनके हाथ न आई। कुछ देर में सब लोग हताश हो लौट आए। राजकुमारी का एकमात्र अवलंब भी जाता रहा। वो वहीं मूर्छित होकर गिर गई। पचास, श्रावस्ती। श्रावस्ती उन दिनों जम्बू द्वीप पर सबसे बड़ा नगर था। कौशल महाराज्य के अंतर्गत साकेत और वाराणसी ये दो महानगर भी महासमृद्धशाली थे, परंतु श्रावस्ती की उनसे होड़ न थी। साकेत बहुत दिन से कौशल की राजधानी न रही थी। इस समय उसका महत्व केवल इसलिए था कि वो उत्तरापथ के प्रशस्त महाजनपथ पर थी तथा उत्तर, दक्षिण, पूर्व और पश्चिम के सार्थवाह जल थल दोनों ही मार्गों से साकेत होकर जाते थे। परंतु श्रावस्ती में समस्त जम्बूद्वीप ही की संपदाओं का अगम समागम था। यहाँ अनाथ पिंडिक सुदत्त और मृगार जैसे धन कुबेरों का निवास था, जिनके सार्थ जम्बूद्वीप ही में नहीं, ताम्रलिप्ति के मार्ग से बंगाल की खाड़ी और भरूकच्छ तथा शूरपाटक से अरब सागर को पार कर सुदूर द्वीपों में जाते और संपदा विस्तार करते थे। श्रावस्ती से प्रतिष्ठान तक का मार्ग माहिष्मती, उज्जैन, गोनर्द, विदिशा, कौशाम्बी और साकेत होकर था। श्रावस्ती से राजगृह का मार्ग पहाड़ की तराई होकर था। मार्ग में सैतव्य, कपिलवस्तु, कुशीनारा, पावा, हस्तिग्राम, भंडग्राम, वैशाली, पाटलिपुत्र और नालंदा पड़ते थे। पूर्व से पश्चिम का मार्ग बहुत करके नदियों द्वारा तय होता था। गंगा में सहजाती और यमुना में कोसाम्बी तक बड़ी बड़ी नावें चलती थीं। सार्थवाह विदेह होकर गांधार तक और मगध होकर सौवीर तक, भरुकच्छ से बर्मा तक और दक्षिण होकर बेबीलोन तक तथा चंपा से चीन तक जाते आते थे। रेगिस्तान में लोग रात को चलते थे और पथ प्रदर्शक नक्षत्रों के सहारे मार्ग का निर्णय करते थे। सुवर्ण भूमि से लेकर यवद्वीप तक तथा दक्षिण में ताम्रपर्णी तक आना जाना था। श्रावस्ती महानगरी में हाथी सवार, घुड़सवार, रथी, धनुर्धारी आदि नौ प्रकार की सेनाएँ रहती थीं। कौशल राज्य की सैन्य में यवन, शक, तातार और हूण भी सम्मिलित थे।
यवनों को ऊंचे ऊंचे सेनापति के पद प्राप्त थे। उच्चवर्गीय सेठियों, सामंतों, श्रमणों और श्रोत्रिय ब्राह्मणों के अतिरिक्त दास, रसोइये, नाई, उपमर्दक, हलवाई, माली, धोबी, जुलाहे, झुआ बनाने वाले, कुम्हार, मुहर्रिर, मुसद्दी और कर्मकार भी थे। कर्मकारों में धातु, लकड़ी और पत्थर पर काम करने वाले, चमड़े, हाथी दांत के कारीगर, रंगाई वाले, जौहरी, मछली मारने वाले, कसाई चित्रकार आदि अनगिनत थे। रेशम, मलमल, चर्म, कारचोबी का काम, कंबल, औषधि, हस्तिदंत, जवाहर, स्वर्णाभरण आदि के अनगिनत व्यापारी थे। जातियों में ब्राह्मण, महाशाल, क्षत्रिय सामंतों का उच्च स्थान था। इनके बाद सेठी जन थे, जो धन संपदा में बहुत चढ़े बढ़े थे। देश विदेश का धनरत्न इनके पास खिंचा चला आता था। उन दिनों देश में दस प्रतिशत ये सामंत ब्राह्मण और नब्बे प्रतिशत सेठी जन सर्वसाधारण की कमाई का उपयोग करते थे। इन नब्बे प्रतिशत में बीस प्रतिशत तो दास ही थे, जिनका समाज में कोई अधिकार ही न था। शेष सत्तर प्रतिशत जनसाधारण के तरुण इन सामंतों और राजाओं के निरर्थक युद्धों में अपने प्राण देने को बलात् विवश किए जाते थे और उनकी विवश युवती सुंदरी कन्याएँ उनके अंतःपुरों की भीड़ में दासियों, उपपत्नियों आदि के रूप में रख ली जाती थीं। ब्राह्मण इन सामंतों और राजाओं को परम परमेश्वर घोषित करते, इन्हें ईश्वरावतार प्रमाणित करते और इनके सब ऐश्वर्य को पूर्व जन्म के सुकृतों का फल बताते थे। इसके बदले में वे बड़ी बड़ी दक्षिणाएँ फटकारते और स्वर्णभूषिता सुंदरी दासियाँ दान में पाते थे। मगध सम्राट श्रेणिक बिंबसार को परास्त करके और कौशाम्बीपति उदयन की नियुक्ता गांधार नंदिनी कलिंग सेना को प्राप्त करके बूढ़े घमंडी कौशलेश प्रसेनजीत बहुत प्रसन्न थे। इस विजय और हर्ष के उपलक्ष्य में उन्होंने राजसूय यज्ञ का अनुष्ठान किया था, जिसके लिए बहुत भारी आयोजन किया जा रहा था। महाराज अभी तक राजधानी में नहीं थे, साकेत में ही विराज रहे थे, परंतु श्रावस्ती में यज्ञ की तथा कलिंग सेना के विवाह की तैयारियाँ बड़ी धूमधाम से हो रही थीं। देश देशांतर के राजाओं, सामंतों और मांडलिकों ने विविध प्रकार की भेंटें भेजी थीं। व्यापारियों, अतिथियों, मुनियों और ब्राह्मणों के झुंड के झुंड श्रावस्ती में चले आ रहे थे। श्रावस्ती के राजमहालय में कलिंग सेना का बड़े ठाठ का स्वागत हुआ। समस्त पुरी सजाई गई। उसका अद्भुत सौंदर्य, नीलमणि के समान उज्ज्वल नेत्र, चमकीले सोने के तार के से स्वर्णकेश और स्फटिक सी धवल गौर कांति एवं सुगठित सुस्पष्ट देह यष्टि देखकर संपूर्ण रनिवास आश्चर्यचकित रह गया। महाराज प्रसेनजित के रनिवास में देश विदेश की एक से एक बढ़कर सैकड़ों सुंदरियाँ थीं। कलिंग सेना के सामने सभी की आभा फीकी पड़ गई। उन सहस्त्राधिक रमणियों में उसके रूप को कोई पा ही नहीं सकती थी। परंतु कलिंग सेना जैसी रूप संपन्ना नारी थी, वैसी ही मानवती और विदुषी भी थी। वो गांधार के स्वतंत्र और स्वस्थ वातावरण में पली थी। तक्षशिला के निकेतन में उसने शिक्षा पाई थी।
वो वेद, वेदांग, ज्योतिष और चौदह विद्याओं के सिवा शस्त्र संचालन और अश्व संचालन में भी एक ही थी। उसने हठपूर्वक गांधार से श्रावस्ती तक अश्व की पीठ पर यात्रा की थी। राजमहल में उसे संपूर्ण सुख साधन संपन्न पृथक प्रासाद दिया गया था। इस समय श्रावस्ती में काफ़ी भीड़ भाड़ थी, परंतु ये भी कलिंग सेना को अच्छी नहीं लग रही थी। उसने अभी पति को नहीं देखा था, पर उसने सुना था कि वे विगलित यौवन सत्तर वर्ष के बूढ़े सनकी और स्त्रैण का पुरुष हैं। उसने इच्छापूर्वक ही कौशाम्बी पति उदयन को त्याग कर इस बूढ़े राजा से विवाह करने की स्वीकृति दे दी थी, परंतु उसका प्रिय भाव उदयन की ही ओर था। प्रसेनजित के प्रति उसके मन में पूरी विरक्ति थी। महाराज के श्रावस्ती में लौटने पर उसका विवाह होगा, ये उसे मालूम था। उसकी तैयारियाँ भी वो देख रही थी और धैर्यपूर्वक बलि पशु की भांति उस दिन की प्रतीक्षा कर रही थी। उस तेजवती विदुषी स्त्री ने पिता के राजनीतिक स्वार्थ की रक्षा के लिए बलि दी थी, इसलिए वो चुपचाप सूनी दृष्टि से कौतूहलाक्रांत रनिवास को तथा अपने विवाह अनुष्ठान की तैयारी को देख रही थी, जिसके लिए उसके मन में अवज्ञा के पूरे भाव भर गए थे। कलिंग सेना अपने कक्ष में चुपचाप बैठी सूनी दृष्टि से सुंदर आकाश की ओर ताक रही थी। इसी समय एक प्रौढ़ महिला ने वहाँ प्रवेश किया। कलिंग सेना ने उसकी ओर देखा। सूर्य के प्रखर तेज के समान उसका ज्वलंत रूप था। यद्यपि उसका यौवन कुछ ढल चुका था, परंतु उसकी भ्रुकुटी और दृष्टि में तेज और गर्व भरा हुआ था। आत्मनिर्भरता उसकी प्रत्येक चेष्टा से प्रकट हो रही थी। कलिंग सेना ने अभ्युत्थान पूर्वक उसे आसन देकर कहा, ये मुझे किन महाभागा के दर्शन की प्रतिष्ठा का लाभ हो रहा है? प्रौढ़ा ने हंसकर कहा, कौशल के मंत्रीगण जिन्हें महामहिम परम परमेश्वर देव देव महाराजा धीराज कोसलेश्वर कहकर सम्मानित करते हैं, उनकी मैं दासी हूँ। इसके प्रथम एक क्रीता दासी, वासव खत्तिये की महानाम शाक्य के औरत से उत्पन्न दासी पुत्री थी। कलिंग सेना ने ससंभ्रम उठकर कहा, ओह, आप महामान्य राजमहिषी सुश्री देवी नंदिनी है, मैं आपकी अभिवंदना करती हूँ। अच्छा तो तुम मेरा नाम और पद भी जानती हो, ये तो बहुत अच्छा है। मैंने गांधार में आपके तेज प्रताप और पांडित्य के विषय में बहुत कुछ सुना है। अरे, इतना अधिक? किंतु अपनी कहो, तुम तो तक्षशिला की स्नातिका हो, तुमने वेद, ब्राह्मण, आरण्यक सब पढ़े और कौन कौन सी दिव्य विद्याएँ जानती हो हला? सब कहो। मैं आपकी अकिंचन छोटी बहन हूँ देवी नंदिनी, इस पराये घर में मुझे सहारा देना। कलिंग सेना की नीलमणि सी ज्योति वाली आँखें सजल हो गईं। नंदिनी ने उसे खींचकर हृदय से लगाया और कहा, क्या बहुत सूना सूना लगता है बहन? अब नहीं देवी, आपको पाकर। नंदिनी ने उसकी ठोड़ी ऊपर करके कहा, हताश मत हो, प्रारंभ ऐसा ही सूना लगता है, परंतु पराय को अपना करने ही में स्त्री का स्त्रीत्व कृतार्थ है, तुम्हें अपदार्थ को निर्माल अर्पण करना होगा।
ये तो मैं कदापि न कर सकूँगी। तो राजमहिषी कैसे बनोगी? उसकी मुझे तनिक भी अभिलाषा नहीं है। तब घोड़े पर चढ़कर इतने चाव से इतनी दूर आई क्यों? नंदिनी की व्यंगवाणी और होठों पर कुटिल हाथ से देखकर कलिंग सेना भी हंस दी, हंसकर कहा, <laughs> केवल आपको देखने के लिए। मुझे तो देख लिया, अब पतिदेव को भी देखना। उसकी मुझे साध नहीं है। नारी जन्म लेकर ऐसी बात? नारी जन्म ही से क्या हुआ? हुआ क्यों नहीं? नारी जन्म पाया तो पुरुष को आत्मार्पण भी करो। ये तो स्त्री पुरुष का नैसर्गिक आदान प्रतिदान है। वो गांधार में होगा हला, यहाँ केवल स्त्री ही आत्मार्पण करती है, पुरुष नहीं। पुरुष स्त्री को केवल आश्रय देता है। आश्रय? छी छी, मैं गांधार कन्या हूँ देवी नंदिनी, मुझे आश्रय नहीं, आत्मार्पण चाहिए। ये तो युद्ध घोषणा है हला। जो कुछ भी हो, अब समझी तो कौशलपति से युद्ध करोगी? ये नहीं, मैं पिता का भय और माता की अश्रुपूर्ण आँखें नहीं देख सकी। कौशलपति ने सीमांत पर सेनाएँ भेजी थी और साकेत का सार्थ मार्ग गांधारों के लिए बंद कर देने की धमकी दी थी। इस प्रकार सुदूर पूर्व के इस प्रमुख व्यापार मार्ग का अवरोध होना गांधारों के लिए ही नहीं, उत्तर कुरु और यवन परशुपुरी के संपूर्ण प्रतीची देशों के विनिमय का घातक था। इसका निर्णय गांधारों का खड्ग कर सकता था, परंतु मैंने अपने प्रियजनों के रक्त की अपेक्षा अपनी आत्मा का हनन करना ही ठीक समझा। हम गांधार, राजा और प्रजा सब परिजन हैं। यहाँ के रज्जुलों के समान हम प्रजा को अपना दास नहीं समझते, न बात बात पर उसका रक्त बहाना ही श्रेयस्कर समझते हैं। हम युद्ध करते हैं सखी, परंतु तभी जब वो अनिवार्य हो जाता है। एक गांधार पुत्री के आत्मदान से यदि युद्ध से मुक्ति मिले तो ये अधिक युक्ति युक्त है। इसी से पिता से मैंने सहमति प्रकट की और इस प्रकार मैंने एक बहुत बड़े संघर्ष से गांधारों को बचा लिया। इस कौशल की जीर्ण शीर्ण प्रतिष्ठा को भी संभवतः गांधारों की युद्ध वेग को कौशल न संभाल सकते। बड़े घरों के बड़े छिद्र होते हैं सखी। कौशल के अधिपति जैसे जीर्ण शीर्ण और जरा जर्जर हैं, वैसा ही उनका सैन्य बल भी है। एक धक्के ही में वो ढह सकता था। ये हम गांधारों को विदित है हला, जहाँ सैनिकों को वेतन देकर राजभक्ति मोल ली जाती है, जहाँ राजा अपने को स्वामी और प्रजा को अपना दास समझता है, वहाँ बहुत छिद्र होते ही हैं, परंतु गांधार विजय प्रिय नहीं है, व्यवस्था प्रिय है। उन्हें साम्राज्यों की स्थापना नहीं करनी, जीवन व्यवस्था करनी है। इसी से हम सब छोटे बड़े एक हैं, समान हैं। हम प्रजा पर शासन नहीं करते, मिलकर व्यवस्था करते हैं। वास्तव में गांधारों में राजा और प्रजा के बीच सेव सेवक भाव है ही नहीं। गांधार में हम स्वतंत्र, सुखी और मानवता तथा नागरिकता के अधिकारों से युक्त हैं। परंतु कौशल सैन्य ने सम्राट बिंबसार को कैसे पराजित कर दिया?
सम्राट बिंबसार अपनी ही मूर्खता से पराजित हुए। उन्होंने आर्य वर्षकार का अनुरोध नहीं माना। उधर चंपा में सेनापति चंडभद्रिक फंसे हुए थे। सम्राट अपने ही बलबूते पर यह दुस्साहस कर बैठे। वास्तव में उन्हें विश्वास था कि महाराज उदयन तुम्हारे लिए कौशल से अवश्य युद्ध छेड़ देंगे। वे इसी सुयोग से लाभ उठाना चाहते थे। कौशाम्बी पति ने सीमांत पर सैन्य भेजी थी, परंतु मैंने ही उन्हें निवारण कर दिया। सीमांत पर उनकी सैन्य अब भी पड़ी है, परंतु आर्य योगंधरायण ने किसी कारण से युद्ध छेड़ना ठीक नहीं समझा। न जाने वे अब भी किसी की प्रतीक्षा कर रहे हैं या इस विलंब में उनकी कोई गुप्त अभिसंधि है। किंतु यही सम्राट बिंबिसार का दुर्भाग्य था। उधर बंधुल और बंधुल बंधुओं ने हूण सैन्य को अच्छा व्यवस्थित कर दिया था। सम्राट को इसकी स्वप्न में भी आशा नहीं थी, नहीं तो चंडभद्रिक की प्रतीक्षा करते। जो हो, अब विजयी वीर पति की प्राप्ति पर मैं तुम्हें बधाई देती हूँ सखी। खेद है कि मैं अकिंचन उसे स्वीकार नहीं कर सकती। नंदिनी ने हंसकर कहा, हला, कौशल की राजमहिषियों में परिगणित होना परम सौभाग्य का विषय है, परंतु गांधार कन्या का तो ये दुर्भाग्य ही है। मैं गांधार कन्या हूँ, हम लोग पति सहयोग के अभ्यासी हैं। परंतु यहाँ आर्यों में स्त्री प्रदत्ता है, हला। उसका पति अनेक स्त्रियों का एक ही काल में पति हो सकता है, परंतु गांधार में एक स्त्री के रहते दूसरी स्त्री नहीं आ सकती। तो बहन, उत्तर कुरुओं की पुरानी परिपाटी अभी वहाँ है? वहीं क्यों? परशुपुरी के पार्श्वों और एथेंस के यवनों में भी ऐसा ही है। वहाँ स्त्री पुरुष की जीवन संगनी है। यहाँ कौशल, मगध, अंग, बंग और कलिंग में तो कहीं भी ऐसा न पाओगी। यह स्त्री न नागरिक है न मनुष्य। वो पुरुष की क्रीत संपत्ति और उसके विलास की सामग्री है। पुरुष का उसके शरीर और आत्मा पर असाधारण अधिकार है। परंतु मैं देवी नंदिनी ये कदापि न होने दूँगी। मैंने आत्मबलि अवश्य दी है, पर स्त्रियों के अधिकार नहीं त्यागे हैं। मैं ये नहीं भूल सकती कि मैं भी एक जीवित प्राणी हूँ, मनुष्य हूँ, समाज का एक अंग हूँ। मनुष्य के संपूर्ण अधिकारों पर मेरा भी स्वत्व है। ये सब तुम कैसे कर सकोगी? जहाँ एक पति की अनेक पत्नियाँ हों, उपपत्नियाँ हों, और वो किसी एक के प्रति अनुबंधित न हो, पर उन सबको अनुबंधित रखे, वहाँ मानव समानता कहाँ रही बहन? ये पति शब्द ही कैसा घृणास्पद है। हमारी विवश दासता की सारी कहानी तो इसी एक शब्द में निहित है। ये कठिन अवश्य है देवी नंदिनी, परंतु मैं किसी पुरुष को पति नहीं स्वीकार कर सकती। पुरुष स्त्री का पति नहीं, जीवन संगी है। पति तो उसे संपत्ति ने बनाया है। सो जब मैं उसकी संपत्ति का भोग नहीं करूँगी तो उसे पति भी नहीं मानूँगी।
परंतु कौशल के अंतःपुर में तुम इस युद्ध में विजय प्राप्त कर सकोगी? मैं युद्ध करूँगी ही नहीं देवी नंदिनी। कौशलपति ने यही तो कहा है कि यदि गांधार राज अपनी पुत्री मुझे दें तो कौशल राज्य गांधार का मित्र है। सो गांधार ने अपना कार्य किया, उसका मैंने विरोध नहीं किया। अब मेरे साथ कैसा व्यवहार होना चाहिए, मेरे क्या क्या अधिकार हैं, ये मेरा अपना व्यक्तिगत कार्य है, इसमें मैं किसी को हस्तक्षेप नहीं करने दूँगी। किंतु जीवन संगी? ओह देवी नंदिनी, जीवन संगी जीवन में ना मिले तो अकेले ही जीवन यात्रा की जा सकती है। अंततः बलिदान में कुछ त्याग तो होता ही है। कुछ नहीं बहुत। तो हला कलिंग, तुम्हारा सदुद्देश्य सफल हो। मैं दासी पुत्री न होती तो मैं भी ये करती, परंतु अब तुम्हारी सहायता करूँगी। इसी समय एक चेरी ने आकर निवेदन किया, राजकुमार दर्शनों की आज्ञा चाहते हैं। आए यहाँ, नंदिनी ने कहा। राजकुमार विदुढ़ ने आकर माता को अभिवादन किया। नंदिनी ने हंसकर कहा, ये तुम्हारी नई माँ है पुत्र, इनका अभिवादन करो। विदुढ़ ने कहा, पूज्य अभिवादन करता हूँ। ये तुम्हारा अनुगत पुत्र है हला, आयु में तुमसे तनिक ही अधिक है, परंतु ये देखने ही में इतना बड़ा है, वास्तव में ये नन्हा सा बालक है। नंदिनी ने विनोद से कहा। कलिंग सेना ने हंसकर कहा, आयुष्मान के वैशिष्ट्य को बहुत सुन चुकी हूँ, कामना करती हूँ आयुष्मान पूर्णाभिलाष हो। चिरबाधित हुआ। इस श्रावस्ती के राजमहल में हम दो व्यक्ति तिरस्कृत थे, अब संभवतः तीन हुए। मैंने समझा था मैं अकेली हूँ, अब तुम्हें और देवी नंदिनी को पाकर मैं बहुत सुखी हुई। देवी नंदिनी ने उठते हुए कहा, हाला कलिंग, मैं अब जाती हूँ, परंतु एक बात गांठ बांधना, इस राजमहालय में एक पूजनीय है, मल्लिका पट्ट राजमहिषी। वे मेरी ही भांति एक नगण्य माली की बेटी हैं, पर मेरी भांति त्यक्ता नहीं। वे परम तपस्विनी हैं, उनके धैर्य और गरिमा का अंत नहीं है, उनकी पदवंदना करनी होगी। पूज्य पूजन से मैं असावधान नहीं हूँ देवी नंदिनी। मैंने महालय में आते ही राजमहिषी का अभिवादन किया था। तुम सुखी रहो बहन। ये कहकर नंदिनी चली गई। विदुढ़ ने भी प्रणाम कर प्रस्थान किया।